क्या Cody रोड्स Roman रेंस के अगेंस्ट अपनी स्टोरी फिनिश कर पाएंगे? क्या ड्रू मैकेंटायर फैंस के सामने अपना ड्रीम मोमेंट जी पाएंगे? क्या होगा Roman Reigns Rock versus Seth Rollins Cody Rhodes के मैच में? कौन बनेगा सिकंदर, कौन होगा जीरो, सबके बारे में बात करने वाले हैं आज की इस वीडियो में, जो कि काफ़ी कमाल की और इंटरेस्टिंग होने वाली है। तो शुरू से लेकर लास्ट तक इस वीडियो को जरूर देखिएगा और पसंद आए तो लाइक करे बिना बिल्कुल ही मत जाइएगा। WrestleMania 40 जो कि दो नाइट का इवेंट है, जिसके लिए डब्ल्यू डब्ल्यू ई ने अब तक तेरह मैचेस ऑफिशियली कंफर्म कर दिए हैं। WrestleMania 40 का ये इवेंट छः और सात अप्रैल को होगा, बट इंडिया में ये इवेंट सात और आठ अप्रैल को दिखेगा। वहीं शो को सोनी लिव का सब्सक्रिप्शन लेके ही देखा जा सकेगा। इंडिया में ये इवेंट मॉर्निंग में सुबह साढ़े चार बजे से शुरू होगा। अब बात कर लेते हैं मैचेस के बारे में। फर्स्ट मैच हमें Naomi, Bianca ब्लेयर और उनकी मेले में बिछड़ी दूसरी बहन Jade Cargill versus Damage Cntrl के बीच six women tag team match दिखेगा। अब ठीक ठाक मैच होगा इन दोनों टीम्स के बीच में, जो कि केवल टाइम काटने के लिए बुक करा गया है ताकि छह वुमेन्स को एक साथ शो करा जा सके। वहीं मैच से कुछ खास उम्मीद मुझे तो नहीं है। बात करें विनर की तो जीत यहाँ Naomi, Bianca और जेड कारगिल की होती दिखाई देगी। डैमेज कंट्रोल की वुमेन्स की यहाँ पे हार होती दिखाई देगी। नेक्स्ट मैच हमें Dragon Lee, Rey Mysterio versus Santos Escobar, Dominik Mysterio के बीच दिखेगा। अब राइवलरी की बात करें तो Rey मिस्टीरियो और सैंटोस एस्कोबार के बीच तो कोई सेंस भी था, बट ड्रैगन ली और खास करके Dominick को यहाँ डालने का क्या मतलब था मुझे समझ में नहीं आया। अरे भाई, जब Dominick का खुद का फैक्शन है और सैंटोस एस्कोबार का खुद का फैक्शन है तो वहां से कोई सुपरस्टार लिया जाता तो समझ में आता, लेकिन नहीं, जजमेंट डे का Dominick मिस्टीरियो एक मेंबर है, सारे मेंबर्स जजमेंट डे के बुक हैं, तो Dominick को कहाँ डाला जाए? इसलिए फिर डब्ल्यू डब्ल्यू ई ने सोचा कि पिता की अगेंस्ट ही डाल दिया जाए, जिसका कोई मतलब नहीं बनता था। दोनों के बीच फ्यूड काफ़ी टाइम पहले दिखी थी, खत्म भी हो गई थी, फिर से शुरू कर दी है। अब फिर से शुरू करने का क्या मतलब है समझ नहीं आता। खैर मैच डिसेंट होगा। बात करें विनर की तो जीत यहाँ Rey मिस्टीरियो और ड्रैगन ली की होती दिखाई दे सकती है। नेक्स्ट मैच हमें JEY Uso versus JiMMY Uso के बीच मैच दिखेगा। ये ब्रदर वर्सेस ब्रदर मैच होने वाला है। अब इस मैच के होने के बारे में फैंस को समर स्लैम में ही पता चल गया था, उसके बाद इस फ्यूड को ठंडे बस्ते में डाल दिया गया। अब WrestleMania 40 के आसपास आते ही इसे फिर से स्टार्ट कर दिया गया। अब अगर बात फ्यूड की करूं तो इन दोनों के बीच नेक्स्ट लेवल फ्यूड और हाइप बन सकती थी, बट डब्ल्यू डब्ल्यू ई ने ऐसा नहीं करा। ये ब्रदर्स के बीच मैच है, इसमें प्रोमोज दिखाते तो ये और पर्सनल होता, बट डब्ल्यू डब्ल्यू ई ने जिम्मी ऊसो का फोकस ज़्यादा से ज़्यादा Roman रेंस Rock के साथ वाली फ्यूड पे रखा, जिसकी वजह से इस मैच की हाइप उतनी नहीं बन पाई है। मैच अच्छा होगा इन दोनों सुपरस्टार के बीच, इसमें कोई शक नहीं है। वहीं सोलो सिकोआ WrestleMania के लिए बुक ही नहीं है तो वो यहाँ दिखाई दे सकते हैं। अब बात करूं विनर की तो जीत यहाँ जे ऊसो की होती हुई दिखाई दे सकती है। नेक्स्ट मैच हमें Gunther vs Sami Zayn के बीच इंटरकॉन्टिनेंटल चैंपियनशिप के लिए मैच दिखेगा।
गंथर डब्ल्यू डब्ल्यू हिस्ट्री के one of the dominate intercontinental champion है। अब चांसेस तो मुझे इस मैच में चैट गेबल के ऐड होने के लग रहे थे, बट वो हुए नहीं है। वहीं गंथर और सैमी ज़ेन के बीच फ्यूड में गंथर काफ़ी डोमिनेट दिखाई दिए हैं। रेसलमेनिया से पहले आखिरी रॉ के एपिसोड में भी गंथर ने सैमी ज़ेन में दबा के मार लगाई है। चैट गेबल भी साथ में पिटते हुए दिखाई दिए थे। अब बात करें मैच की तो मैच काफ़ी बढ़िया होने वाला है, जिसमें गंथर सैमी ज़ेन को डिस्ट्रॉय करते हुए दिखाई देंगे। सैमी ज़ेन टेक्निकली लड़ते हुए नजर आएंगे इस मैच में। अब बात आती है विनर की तो मुझे लगता है गंथर अपना टाइटल यहाँ रिटेन करेंगे सैमी ज़ेन के खिलाफ। नेक्स्ट मैच हमें six pack tag team ladder match दिखेगा, जिस मैच में बैलर, डेमियन प्रीस्ट अपने अनडिस्प्यूटेड टैग टीम टाइटल्स को बाकी के पांच टैग टीम्स के खिलाफ डिफेंड करने उतरेंगे, जो कि Miz, R Truth versus D I Y versus New Day versus Theory Waller versus Pete Dunne Tyler Bate होंगे। वहीं इस मैच में टाइटल्स जो हैं वो रिंग के बीचों बीच लटके हुए होंगे। जो भी टीम टाइटल्स उतारेगी वो चैंपियन बनाएगी। वहीं इस मैच में एक ट्विस्ट ये भी है कि जब तक दोनों टाइटल्स नहीं उतारे जाएंगे मैच कंटिन्यू रहेगा। It means या तो एक ही टीम दोनों टाइटल उतार ले या दो अलग अलग टैग टीम यहाँ टाइटल्स उतार लें। और मुझे लगता है कि दो अलग अलग टैग टीम ही यहाँ टाइटल उतारेंगी, जिसके बाद यहाँ से हमें दो टैग टीम चैंपियंस बनते हुए दिखाई देंगी। ऐसा करके W W E tag team titles को फाइनली स्प्लिट भी कर देगी। वहीं मैच इन टीम्स के बीच धांसू होगा, जबरदस्त एक्शन इनके बीच दिखेगा। लैडर मैच जो है, अब मुझे लगता है कि यहाँ से मिज, आर-ट्रुथ और ऑस्टिन थ्योरी वॉलर यहाँ चैंपियन बनते हुए दिखाई दे सकते हैं। मुझे नहीं लगता है कि जजमेंट डे यहाँ पे टाइटल रिटेन कर पाएगी। नेक्स्ट मैच हमें Rhea Ripley versus Becky Lynch के बीच वुमेन्स वर्ल्ड चैंपियनशिप के लिए मैच दिखेगा। रेहा रिप्ले पिछले काफ़ी टाइम से चैंपियन है और काफ़ी डोमिनेट वो दिखाई दी हैं। हर किसी को उन्होंने मसल के रख दिया है। फ्यूड दोनों के बीच काफ़ी अच्छी दिखी है। मैच इन दोनों के बीच ज़बरदस्त देखने को मिलने वाला है, जिसमें मज़ा आ जाएगा। एक टाइम होगा इस मैच में जब रेहा रिप्ले यहाँ डोमिनेट कर रही होंगी, बैकी लिंच स्ट्रगल करती हुई दिखाई देंगी। वहीं मुझे लगता है कि इस मैच में शायद से नाया जैक्स या लिव मॉर्गन की इंटरफेरेंस देखने को मिल सकती है। मॉर्गन के चांसेस मुझे ज़्यादा लग रहे हैं क्योंकि रेहा रिप्ले की वजह से लिव मॉर्गन छः महीने बाहर रही थी। अब बात करें अगर विनर की तो जीत यहाँ बैकी लिंच की हो सकती है। रेहा रिप्ले को यहाँ टाइटल से हाथ धोना पड़ेगा और हमें एक न्यू वुमेन्स वर्ल्ड चैंपियन देखने को मिल सकती है। नेक्स्ट मैच हमें Roman Reigns Rock versus Cody Rhodes Seth Rollins के बीच टैग टीम मैच दिखेगा। स्टिपुलेशन यहाँ ये है कि अगर Roman रेंस और रॉक इस मैच में जीतते हैं तो नाइट टू में होने वाला Roman Reigns versus Cody Rhodes का match blood line rules match होगा, और अगर सेथ रॉलिंस कॉडी रूड्स जीतते हैं तो उस मैच में ब्लड लाइन का कोई मेंबर इंटरफेयर नहीं करेगा। अब मैच कैसा होगा उसके बारे में मैं क्या बताऊं। रेसलमेनिया से पहले फाइनल रॉ के एपिसोड में हम सब ने देख ही लिया है कि कैसे Roman रेंस और रॉक ने बेल्ट से सेथ रॉलिंस और कॉडी रूट्स की खाल उधेड़ के रख दी थी। मैच बहुत ज़बरदस्त होगा, फैंस काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड हैं इस मैच के लिए। वहीं इस मैच में हमें इंटरफेरेंस भी देखने को मिल सकती हैं, शायद से वो सोलो सिकोआ हो सकते हैं, वहीं ड्रू मैकेंटायर भी हो सकते हैं, क्योंकि हाल ही के रॉ के एपिसोड में बैक स्टेज पॉल हेमन को ड्रू मैकेंटायर से बात करते हुए देखा गया था। काफ़ी टफ है इस मैच का रिजल्ट प्रेडिक्ट कर पाना। वैसे मुझे लगता है कि शायद से यहाँ से सेथ रॉलिंस और कॉडी रूट्स जीत जाएं और नाइट टू का मैच क्लीन हो Roman रेंस Cody रूट्स के बीच, जिससे फैंस को ऐसा लगे कि Roman रेंस शायद टाइटल हारेंगे। वहीं अगर Roman रेंस और रॉक इस मैच में जीतते हैं तो मैच ब्लड लाइन रूल्स होगा नाइट टू का, जिससे कहीं ना कहीं फैंस को फिर ये लगने लग जाएगा कि Roman रेंस ही कॉडी रूट्स के खिलाफ फिर से जीत जाएंगे, क्योंकि जब ब्लड लाइन के मेंबर्स इंटरफेयर करेंगे तो जाहिर सी बात है कॉडी रूट्स को सर्वाइव करने में प्रॉब्लम होगी और कॉडी रूट्स फाइट बैक अच्छे से नहीं कर पाएंगे और एडवांटेज Roman रेंस पर होगी नंबर्स गेम के मामले में, तो कॉडी रूट्स के लिए मुश्किलें हो जाएंगी। तो अब देखना इंटरेस्टिंग होगा कि इस मैच में क्या होता है। बचे हुए मैचेस के रिजल्ट पार्ट टू में दूंगा, क्योंकि ये वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी अगर सारे मैचेस इसमें ही कवर करूंगा। वहीं अगर वीडियो आपने यहाँ तक देखी है, पसंद आई है तो लाइक करें, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।